हाई आज मैं एक ऐसा शोपीस बनाऊंगी जो दो काम करेगा तो चलिए पहले बनाना शुरू करते हैं फिर बीचे बताती हो में क्या बनाएंगी हमने एक काड़ बोर्ड लिया हो और उस पर कुछ हम यह ड्रॉ कर रहे हैं यह मूछों का शेप और बस इसको काट लीजिए और काट के और इसको साइड में रखे यह सब हम बेकार चीजों से बना रहे हैं हाला कि यह ऐसा ही शुरूपीस मैंने एक मार्केट में देखा तो बहुत एक्सपेंसिव था और इस तरह से आप एक दूसरे काड़ बोर्ड को इस शेप में काट लीजिए उसको अच्छे से ग्ल और यह देखिए मैंने एक डिबा था ऐसे ही और उसमें हमने अंदर इस्टोन डग दीजिए से उसका वेट बढ़ जाए और चिपका दिया और उसके उपर इसको हम चिपका देंगे बस देखिए कितना इसके उपर हम लगाएंगे वह जो हमने मूच्छे काटी थी वो लग अब जाएगा यह एक मैंने नोज बना लीजिए और इसको आप इस तरही शेप में नोज की जगह पर इसको लगा दीजिए यह मैंने मार्केट में देखा था यह बहुत एक्सपेंसिव एक शोपीस था और फिर मैंने सोचा क्यों ना मैं इसको घर पर ट्राइ करती हूं बन अपने बेड्रोम में साइड टेबल पर रख लीजिए या फिर आप ट्राइंग रोम में रखें कहीं भी इसको रखें यह देखने में भी बहुत खुबसूरत बनेगा देखें फालतु चीजे घर में जो पड़ी हुई थी फेकने वाली उनी से मैंने इसको बना लिया और बस जब यह सब हमने इसको टेप से चिपका दिया है और अब हम इसको कलर करेंगे यह कलर करके इतना अच्छा बनेगा आपको लगेगा बिल्कुल यह देखें कार्डबोड से किया है खाली बेकार टिबबा पड़ा हुआ था फेकने वाला उसको भी यूज कर लिया है अब इसको कलर करते हैं आपको लगेगा यह बुटका है अग्दम लकडी जैसा ही लगेगा आपको वही कलर यूज कर लीजिए जो आपको लगे कि यह बुटका टच देना है आपको अगर तो और इसको वस इस तरह से आप कलर कर लेंगे तो यह बहुत ही अच्छा कलर भी आ जा और बिल्कुल बैसा ही बन गया है थोड़ा बस चेंज हो सकता है लेकिन मुझे लगता है यह मैंने जादा चाओस से भी बना लिया है और बस यह देखी पुरा पेंट हो गया अब इसकी हमने इसकी मूझे जो मैंने बनाई थी उनको भी मैंने पेंट कर रही हूँ और बातों इतना खुबसूरत बन गया है और इतनी जल्दी बन जाता है आप भी एक बड़ ट्राइ करिए और बस यह देखी अपने नोस की जगह पर उसका कुछ हमने पेंट कर दिया है और इसके लिप्स को भी मैं कलर कर देती हूँ आप चाहें तो ऐसे भी छोड़ सकते हैं ऐसे भी अच्छा लग रहा है लेकिन मुझे लगा कि कलर कर देते हैं क्या हर्च है और भी अच्छा लगेगा तो बस यह देखिए हमारा यह बिल्कुल शोपीस या कहें की कोगल सोल्डर या चश्मा रखने का स्टेंड बिल्कुल रेड़ी है थैंक्यू वेरी मज़ पर वाचिंग